बोलिवुड की कई फिल्मे कोलिज लाई पर फिल्माई जा चुकी हैं जिसमें आपने बहुत सारे स्टार्स को कोलिज लाई चीते हुए देखा होगा पहले के डारेक्टर अकसर फिल्मों की सूटिंग सैट बना करते थे एकिन आज कर रियल्टी दिखाने के लिए फेमस कोलिज केंपस में ही सूट करने लगे हैं आए जानते हैं देश के उन फेमस कोलिजों के बारे में जो फिल्मों में नजर आ चुके हैं मुंबई का जे वीडियस कॉलिज कई बोलिवुड फिल्मों और विज्यापनों में दिखाई दिया है फिल्म जाने तू या जाने ना और कुछ-कुछ होता है कि सुटिंग इसी केंपस में सुट की गई थी फिल्म त्री इडियस की सुटिंग आई-ाई-ाई-ाई-ाई-ाई-ाई-ाई-ाई-ाई-ाई-ाई-ाई-ाई-ाई-ाई-ाई-ाई-ाई-ाई-ाई-ाई-ाई-ाई-ाई-ाई-ाई-ाई-ाई-ाई-ाई-ाई-ाई-ाई-ाई-ाई-ाई-ाई-ाई-ाई-ाई-ाई-ाई-ाई-ाई-ाई-ाई-ाई-ा पंधान इस्ट्यूट कई फिल्मों में भी दिखाई दिये हैं। चिन में करन जोहर की स्टूडेंट ओफ दा इयर भी शामिल है। इसके अलावा किर्शना कोटेज रहना है तेरे दिल में और पान सिंग तोमर को भी यहां फिल्म आया गया था। फिल्म बोडिकार्ड को पुने के सिंबायोसिस यूनिवर्स्टी केंपिस में 43 तक की सूटिंग की गई थी। इसके अलावा दंगल और चिचोरे के कुछ सीन भी यहां सूट किये गए थे। फिल्म मुन्ना भाई, MBBS की सूटिंग मुंबई के गरांट मेडिकल कोलीज में की के लिए थी।